कूदे जो पीएससी में होगे बाबा। दिन रात पढ़ना है मचाबो धमाल। काबर ले थसरे टेंशन, अरे काबर ले थसरे टेंशन, जब अफसर बन के तय करबे धमाल।
ये कैसे होगा सर?
आप सभी का स्वागत है। पिछली कक्षा में हम एसिड रेन देख रहे थे, क्योंकि एसिड रेन और क्षार हमें एक कक्षा में देखना था, किंतु हमारा टॉपिक बहुत ज्यादा हो जाता है, क्लास लंबा हो जाता है, इसलिए आज हम इसे दो भागों में देखेंगे। सबसे पहला भाग हमारा एसिड रेन जो कंप्लीट हो चुका है। एसिड रेन क्या होता है, इसके प्रभाव क्या है, कारण क्या है, ये हम देख चुके थे, और उसकी पिछली कक्षा में अम्ल क्या होता है ये भी हम देख चुके थे। आज जो हमारा टॉपिक होगा वो क्षार पर होगा, बेस पे होगा, क्योंकि हमने देखा था कि अगर पीएच मान, अगर हम पीएच स्केल में नापते हैं, अगर पीएच मान सेवन प्लस हो जाता है, सात से ज्यादा हो जाता है, तो वो क्या कहलाता है आपका, क्षार कहलाता है। क्या होता है क्षार, आज हम इसे समझने का प्रयास करेंगे। क्षार की अगर हम बात करें तो क्षार एक ऐसा पदार्थ है जिसको जल में मिलाने पर जल का पीएच मान क्या होता है, सेवन पॉइंट जीरो से अधिक हो जाता है। अम्ल में हमने क्या देखा था, अम्ल में हमने देखा था कि इसे जल में मिलाने पर जो सात से, सात जो पीएच मान होता है वो सात से क्या हो जाता है आपका, कम हो जाता है। तो ये क्या होता है आपका, अम्ल कहलाता है। दोनों में डिफरेंस भी देखते चलेंगे। ब्रस्टेड और लोरी के अनुसार क्षार एक ऐसा पदार्थ है, ये वैज्ञानिक है, इन्होंने क्या किया था, इन्होंने बड़ी ही अच्छी परिभाषा दी थी क्षार पर। तो इन्हें, इन्होंने कहा कि क्षार एक ऐसा पदार्थ है जो अम्लीय पदार्थों को हाइड्रोक्सी आयन प्रदान करता है। और उसमें क्या हमने देखा था, उसमें हमने देखा था कि हाइड्रोजन आयन प्रदान करता है, ठीक है, हमने ये देखा था उस पर। दूसरा, ये स्वाद में कड़वे होते हैं तथा छूने में चिकने होते हैं। अम्ल में हमने क्या देखा था, याद रखिएगा, अम्ल और क्षार दोनों ही एक दूसरे के एकदम अपोजिट हैं, विपरीत है। अम्ल क्या होते हैं, स्वाद में खट्टे होते हैं, और ये स्वाद में क्या होते हैं, कड़वे होते हैं। और अम्ल जो होते थे छूने पर क्या लगते थे, खुरदुरे लगते थे, लेकिन क्षार जो है वो छूने पर चिकने लगते हैं। तो अम्ल और क्षार ना बिल्कुल याद रखिएगा, ये बिल्कुल बेसिक टॉपिक है। आप कोई सा भी एग्जाम देंगे ना तो वहां किसी ना किसी रूप में सवाल देखने को मिलेगा। अगर वहां आपका सिलेबस साइंस या इन्वायरमेंट होगा। अगला है, क्षारक वास्तव में वे पदार्थ हैं जो अम्ल के साथ मिलकर लवण और जल बनाते हैं। अगला पॉइंट है, ये लाल लिटमस पेपर को नीला कर देते हैं। कौन? आपके क्षार। लेकिन अम्ल में हमने क्या देखा था? अम्ल में हमने देखा था कि ये नीले लिटमस पेपर को लाल कर देते हैं और जो क्षार होता है वो क्या करता है, लाल लिटमस पेपर को नीला कर देता है। एकदम दिमाग में बैठा कर रखिएगा, बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं वो इसमें कंफ्यूज होते हैं। उदाहरण के लिए आपका NaOH sodium hydroxide, KOH potassium hydroxide, CaOH जिसे हम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड कहते हैं, और आपका MgOH twice whole twice जिसे हम मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड कहते हैं, और NH4OH जिसे हम अमोनियम हाइड्रोक्साइड कहते हैं। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा कि जहां पास एक बेसिक अंतर याद रखिएगा, जहां पर आपको OH दिखे, जहां पास भी आपको OH दिखे, चाहे वो NH3 के साथ दिखे, चाहे आपको Ca के साथ कैल्शियम के साथ दिखे, चाहे वो आपको मैग्नीशियम के साथ दिखे, जहां पर भी OH आपको दिखे समझ जाइएगा वहां पर क्या होगा, आपका क्षार होगा। आगे बढ़ेंगे, क्षार के गुण। तो क्षार के, क्षार के गुण देखने से पहले हमने क्या देखा, क्षार क्या होते हैं। सबसे पहले क्षार का जो पीएच मान होता है वो 7.0 से क्या होता है, अधिक होता है। साथ ही ये क्या होते हैं, चिकने होते हैं और स्वाद में क्या होते हैं आपके, कड़वे होते हैं। स्वाद में ये क्या होते हैं, कड़वे होते हैं। साथ ही हमने ये भी देखा कि ये क्या करते हैं, हाइड्रोक्सी आयन देते हैं, जबकि वो क्या था आपका, हाइड्रोजन आयन देते हैं। तो दोनों में ये एक बेसिक हमने अंतर देखा। और अम्ल का जो पीएच मान होता है वो 7.0 से कम होता है। ये सारी चीजें हम देखें, हमने एग्जाम्पल को भी समझा। अब हम इसके गुण की बात करें तो क्या होता है इसका गुण, प्रॉपर्टीज ऑफ बेसिस, ठीक है, आपके बेस का क्या गुण है, क्या क्वालिटी है, क्या प्रॉपर्टी है, इसको हम समझने का प्रयास करेंगे। ये चमकदार और मुलायम होते हैं। क्या होते हैं ये, चमकदार और मुलायम होते हैं, जबकि आपका जो अम्ल था वो मुलायम नहीं था, वो खुरदुरा था, चमकदार नहीं था। तो ये हमने देखा। साथ ही ये उच्च तापमान और दबाव पर बहुत ज्यादा क्या होते हैं, प्रतिक्रियाशील होते हैं। साथ ही अन्य धातुओं की तुलना में इनका घनत्व कम होता है। ये बिजली और गर्मी के अच्छे संवाहक होते हैं। ये प्रॉपर्टीज की बात हो रही है, ये सभी आपको ना बेसिक चीजें बता रहा है। अगला पॉइंट है, क्षार धातुओं का सबसे अच्छा गुण यह है कि अलग-अलग क्षार धातुएं अलग होती हैं, साथ ही जो अलग-अलग रंग की लौ के साथ जलती हैं। आप आगे की कक्षा में देखेंगे उदाहरण के लिए आगे की कक्षा मतलब ये इसी में, तो आप देखेंगे कि कैसे अलग-अलग क्षार कैसे अलग-अलग प्रतिक्रिया देती है, उनका आप कलर देखेंगे। एग्जाम्पल के लिए सोडियम क्या देती है, नारंगी पीला देती है, लिथियम लाल देती है, रुबिडियम लाल रंग देती है, सीजियम नीला या बैंगनी रंग देती है। कब देती है? जब हम इनको क्या करते हैं, लौ के साथ जलाते हैं तो ये रंग देती है हमें। क्षार स्वाद में कड़वा और साबुन जैसा लगता है। ठीक, अगर आपको क्षार जानना हो तो आप साबुन देख सकते हैं, आपको पता चल जाएगा कि क्षार क्या है, साबुन है, साबुन जैसा क्षार है। आप लोग खाने का सोडा ये सब पढ़ेंगे अभी। विभिन्न मनोवैज्ञानिकों के द्वारा दी गई क्षार की परिभाषाएं एवं सिद्धांत, Definitions and theories of alkali given by various scientist. जितने भी साइंटिस्ट हैं इन्होंने क्षार के बारे में क्या परिभाषा दिया है ये सब हम देखते चलेंगे। सबसे पहले अगर हम बात करें तो सबसे पहले यहाँ पर पॉइंट पर ध्यान दीजिएगा, समय समय पर नई नई खोजें होती रहीं और उस खोज के आधार पर नए नए सिद्धांत भी आते रहे। विभिन्न वैज्ञानिकों ने क्षार के संबंध में अपने अपने विचार देते रहे जो इस प्रकार है। अब देखिए, विचार देखने से पहले याद रखिएगा, जैसे हम समझते हैं, हम लोग सभी पढ़ते हैं कि कंप्यूटर, सबसे पहले हमने देखा था कि कंप्यूटर आप लोगों ने किस रूप में देखा था, अबेकस के रूप में। तो अबेकस में आपने देखा था कि सबसे पहला जो कंप्यूटर था वो क्या था, अबेकस था। फिर समय समय पर उस पर खोज होती रही, हमारी जैसी जैसी जरूरतें बढ़ती गई वैसी वैसी कंप्यूटर आता गया। तो वैसे ही क्षार के मामले में कई साइंटिस्टों ने रिसर्च किया और उस आधार पर उन्होंने कई परिभाषाएं दी। इन्हीं परिभाषाओं को हमें देखना है। रॉबर्ट बॉयल का सिद्धांत क्या है, इनका सिद्धांत, तो इसमें उन्होंने बताया कि क्षार वे पदार्थ हैं, ये भी एक साइंटिस्ट हैं, इन्होंने भी क्षार पर क्या किया है, गहरा अध्ययन किया है। तो इन इसमें उन्होंने बताया कि क्षार वे पदार्थ होते हैं जो छूने में चिकने होते हैं और जो लाल लिटमस पेपर को नीला कर देते हैं। ये किसके अनुसार है, ये रॉबर्ट बॉयल का सिद्धांत है। तो आप लोग जो गुण पढ़ते हैं, क्षार क्या होता है, ये जो पढ़ते हैं ना, ये इन्हीं सब साइंटिस्ट लोगों के आधार पर पढ़ते हैं। अलग-अलग साइंटिस्ट ने क्या किया है, अपने अपने रिसर्च के आधार पर अलग-अलग परिभाषाएं दी। तो हम क्षार की जब परिभाषा की बात करते हैं तो बहुत सारा परिभाषा देखते हैं कि जो लाल को नीला कर दे, लाल लिटमस पेपर को नीला कर दे, जो स्वाद में कड़वा हो, जो चिकना हो, जो ओएच दे, तो ये सारी चीजें क्या है आपके क्षार की परिभाषा को बताती हैं। अब एच डेवी का सिद्धांत, इनका सिद्धांत क्या है, ये मानते हैं कि क्षार वे पदार्थ हैं जो अम्ल के साथ क्रिया करके लवण तथा जल का निर्माण करते हैं, क्षार कहलाते हैं। ये तो दूसरे वैज्ञानिक हो गए। अब अगले की हम बात करें तो अहेर्नियस का सिद्धांत, इनका सिद्धांत प्रसिद्ध है, बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है, फेमस है। तो इनका सिद्धांत पूछा जाता है, आप लोगों ने जब एग्जाम दिया होगा, जब आप टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ में होंगे तो आप लोगों ने देखा होगा, खास करके और पिछली कक्षा में हम जाए सिक्स से लेकर टेंथ के बीच, तो आप लोगों ने देखा होगा इनका सिद्धांत बड़ा ही फेमस था।
ऐसे पदार्थ जो जल में घुलकर या जल में घोलने पर हाइड्रोक्सी आयन देते हैं क्षार कहलाते हैं, जैसे उदाहरण के लिए सोडियम हाइड्रोक्साइड। सोडियम हाइड्रोक्साइड ये क्या है आपका? क्षार है, ठीक है। तो इसे हम क्या कहते हैं? क्षार कहते हैं। तो इनके अनुसार ये कहते हैं कि मैं इनके स्वभाव पर नहीं जाऊंगा, मुझे बस इतना पता है कि क्षार वे सभी पदार्थ होंगे जो क्या करते हैं, हाइड्रोक्सी आयन देते हैं। और क्या करते हैं साथ ही, हाँ, सिर्फ इन्होंने इतनी ही बातें कही कि ये जल में घुलकर क्या करेंगे, हाइड्रोक्सी आयन देंगे। तो हमने देखा कि इसके पहले दो और वैज्ञानिक हुए जिन्होंने अलग परिभाषा दी। अगला है ब्रॉन्स्टेड और लोरी के सिद्धांत। ब्रॉन्स्टेड लोरी बहुत फेमस है आपका, एक अहर्नियस हो गया और ये हो गया, इनका सिद्धांत ना बड़ा ही फेमस है, यहाँ से सवाल देखने को मिलते हैं। इस सिद्धांत के अनुसार उन पदार्थों को क्षार कहा जाता है, यहाँ पर उनको क्षार कहा गया जो किसी अम्ल के साथ क्रिया करके उसका प्रोटॉन शिफ्ट कर लेते हैं। ये क्या कर लेते हैं, उनसे ग्रहण कर लेते हैं, या तो ये कहते हैं कि यही क्या है आपका क्षार है। प्रोटॉन आपका क्या होता है, पॉजिटिव होता है, याद रखिएगा। अगर हम क्षार के प्रकार की बात करें, टाइप्स ऑफ बेसिस की बात करें, तो याद रखिएगा ये दो प्रकार के होते हैं। जबकि हम अम्ल देख रहे थे तो अम्ल कई आधार पर थे, जैसे हमने स्रोतों के आधार पर देखा, ठीक है, और हमने ऑक्सीजन की उपस्थिति के आधार पर देखा, हमने अम्लों के कई प्रकार देखे। तो यहाँ पर हम बात करें तो क्षार के मुख्य रूप से दो प्रकार होते हैं। सबसे पहले प्रबल क्षार, जिसे हम स्ट्रॉन्ग एल्काइल कहते हैं या बेस कहते हैं, दूसरा आपका दुर्बल क्षार जिसे हम वीक कहते हैं। निश्चित रूप से ये कमजोर होगा। क्या होता है इन दोनों को समझने का हम प्रयास करेंगे। सबसे पहले प्रबल क्षार क्या होता है, तो प्रबल क्षार की श्रेणी में ऐसे क्षार आते हैं जिन्हें जलीय विलयन में मिलाने पर वह पूर्ण रूप से क्या हो जाए, आयनित हो जाए या वियोजित हो जाए, तो ये क्या कहलाते हैं आपके स्ट्रॉन्ग एल्किल कहलाते हैं, एल्काइल कहलाते हैं, साथ ही ये क्षार कहलाते हैं। दूसरा, अगर हम वीक एल्काइल की बात करें तो ये जल में घुलने पर क्या करेंगे, ये कम आयनित होंगे। तो ये प्रबल क्षार की श्रेणी में ऐसे क्षार आते हैं जिन्हें जलीय विलयन में मिलाने पर ये पूर्ण रूप से आयनित हो जाते हैं। यह जब पानी में घुल जाता है तो हाइड्रोक्सी आयन की सांद्रता अधिक होती है। याद रखिएगा, ये जब जल में घुलते हैं ना तो इसका जो सांद्रता होता है वो अधिक होता है। उदाहरण के लिए पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड, तो इसके क्या है, ये एग्जाम्पल है। दुर्बल में क्या होगा, जस्ट उल्टा होगा। दुर्बल क्षारकों को जब जलीय विलयन एक्वस सॉल्यूशन में मिलाते हैं तो क्या होता है, तो जब मिलाया जाता है तो ये पूर्ण रूप से आयनित नहीं होते हैं। जब ये पूर्ण रूप से आयनित हो जाए तो उसे हम प्रबल क्षार स्ट्रॉन्ग कहेंगे, लेकिन जब ये क्या हो, कम हो तो उसे हम वीक कहेंगे। इस चीज को राम याद रखिएगा, नाम से ही स्पष्ट हो रहा है। दुर्बल क्षार पानी में घुलने पर हाइड्रोक्सी आयन की सांद्रता कम होती है क्योंकि ये क्या है, वीक एल्काइल है। दूसरा, उदाहरण के लिए अमोनियम हाइड्रोक्साइड, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, याद रखिएगा एग्जाम्पल पूछता है दुर्बल क्षार और प्रबल क्षार का एग्जाम्पल एग्जाम में पूछा गया है, तो याद रखिएगा दुर्बल क्षार का एग्जाम्पल क्या है आपका, एक तो आपका मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड है और दूसरा आपका क्या है अमोनियम हाइड्रोक्साइड है और तीसरा आपका आयरन हाइड्रोक्साइड है। ठीक है, तो इन चीजों को ध्यान रखिएगा, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला है कुछ प्रचलित रासायनिक पदार्थ एवं उनके रासायनिक प्रचलित नाम, नाम भी क्या है इनके, प्रचलित है। देखेंगे रासायनिक पदार्थ जैसे सोडियम कार्बोनेट, इन्हें हम क्या कहते हैं, धोवन सोडा कहते हैं। आप सभी को पता है सोडियम कार्बोनेट जिसे हम धोवन सोडा, साबुन, कपड़े धोने का जो साबुन होता है वो कहते हैं। पोटेशियम एल्यूमिनियम सल्फेट जिसे हम फिटकरी कहते हैं, बहुत ज्यादा इसका घरों में उपयोग किया जाता है, किसका, आपके फिटकरी का। तीसरा आपका सोडियम क्लोराइड जिसे हम नमक कहते हैं। आप सभी को पता है कि नमक का, नमक तो बहुत ज्यादा बेसिक है, नमक का वैज्ञानिक नाम, रासायनिक नाम सबको पता होता है कि नमक का रासायनिक नाम क्या है, सोडियम क्लोराइड है। नमक में क्या होता है, तो सोडियम और क्लोराइड का क्या होता है, मिश्रण होता है, तो ये हम देखते हैं। अगला है सोडियम बाइकार्बोनेट, बाई से याद रखिएगा, बेकिंग सोडा, ये क्या करता है, ये हम खाने में उपयोग करते हैं। दूसरा है आपका कैल्शियम कार्बोनेट जिसे हम चूने का पत्थर कहते हैं। कैल्शियम कार्बोनेट जिसका फॉर्मूला सी ए सी ओ थ्री है। हमारा जो ताजमहल है उसमें जो संगमरमर पत्थर है वो किससे बना है, आपके कैल्शियम कार्बोनेट से बना हुआ है। दूसरा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, चूने का पानी को हम क्या कहते हैं, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड कहते हैं। तो ये सभी क्या है, ये सभी आपके क्षार हैं। चलिए और देखते हैं ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, याद रखिएगा शुष्क बर्फ, शुष्क बर्फ से सवाल आते हैं, इंपॉर्टेंट है। पूछा जाता है कि शुष्क बर्फ को क्या बोला जाता है, तो शुष्क बर्फ को ठोस कार्बन डाइऑक्साइड बोला जाता है, जिसका आपका फॉर्मूला क्या है, सी ओ टू है। कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट, इसे हम प्लास्टर ऑफ पेरिस कहते हैं। प्लास्टर ऑफ पेरिस का डायरेक्ट क्या पूछ लेता है आपसे, फॉर्मूला पूछ लेता है। तो इन सब चीजों का भी आपको ध्यान रखना होगा। पदार्थ के भौतिक और रासायनिक परिवर्तन, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको भी ध्यान दीजिएगा। प्राय दैनिक जीवन में हम पदार्थों का भौतिक और रासायनिक परिवर्तन देखते हैं। जो परिवर्तन हमें देखने को मिलता है ना, वो किस कारण होता है ये हम समझेंगे। तो ये आपके भौतिक और रासायनिक गुणों के कारण होता है। भौतिक परिवर्तन में पदार्थ के भौतिक गुणों जैसे अवस्था और आकार में परिवर्तन होता है, जबकि रासायनिक परिवर्तन में वे क्रियाएं सम्मिलित होती हैं जो एक नए व एक दूसरे पदार्थ को क्या करती है, बनाती है या दूसरे से भिन्न होती है। तो याद रखिएगा, जब भौतिक परिवर्तन होगा, जब आपके, आपका भौतिक परिवर्तन होगा तो उससे क्या होगा, भौतिक परिवर्तन होने से आपकी अवस्था और आकार में, वो जो अवस्था कह सकते हैं, अवस्था आपका स्टेज और जो पोजीशन होगा, ठीक, या शेप, इसमें क्या होगा, डिफरेंस देखने को मिलेगा। लेकिन रासायनिक परिवर्तन में हमेशा एक नया पदार्थ बनेगा या जो भी पदार्थ बनेगा वो दूसरों से हमेशा भिन्न बनेगा। तो ये किसकी बात हो गई, आपके भौतिक व रासायनिक पदार्थों के परिवर्तन की बात हो गई। सबसे पहले अगर हम भौतिक परिवर्तन की बात करें, फिजिकल चेंजेस की बात करें, तो पदार्थों में होने वाला वह परिवर्तन जिसमें केवल उसकी आकार और अवस्था में परिवर्तन होता है उसे हम भौतिक परिवर्तन कहते हैं। उदाहरण के लिए मोम का पिघलना, जैसे मोम क्या रहता है आपका, इस तरह से रहता है और ये लौ जलता रहता है, ठीक है। तो ये क्या होगा, जब हम मोम को जलाते हैं तो ये क्या होता है, पिघल जाता है, ठीक है। तो इसकी अवस्था में और आकार में क्या हो गया, परिवर्तन हो गया। बादलों का बनना, बादल क्या रहते हैं, खूब ऐसे छाए रहते हैं, लेकिन जब बादल बनता है तो कभी-कभी ये टुकड़ों में हो जाते हैं, तो इसकी अवस्था या आकार में परिवर्तन हुआ ना। दूसरा, कपड़े का फटना, पहले कपड़ा क्या था आपका, सिंपल सा, सिंपल सा आपका क्या था, ये कपड़ा था, मान लेते हैं ये आपका कोई सा शर्ट है, ठीक है। तो इसको जब हम फाड़ दिए तो क्या हो गया, इसके अवस्था में परिवर्तन हो गया। ऐसे ही आपका रबर बैंड का खींचना, पहले रबर बैंड क्या था आपका, इतना छोटू सा था, फिर आप लोगों ने खींच कर उसे क्या कर दिया, इतना बड़ा कर दिया, तो इसकी अवस्था और आकार में क्या हुआ, परिवर्तन देखने को मिला। दूसरा है आपका बल्ब का जलना। बल्ब में क्या हुआ, आपका अवस्था चेंज हो गया। पहले जो बल्ब था, जैसे ये आपका क्या है, बल्ब है, ठीक है, बल्ब कुछ ऐसा ऐसा आपका बल्ब रहता है। तो बल्ब पहले क्या था, पहले जल नहीं रहा था, लेकिन जब उसमें लाइट जल गई तो क्या हो गया, उसका अवस्था परिवर्तन हो गया, अंधेरे से वो लाइट में बदल गया। लेकिन क्या नया पदार्थ बना, क्या नहीं बना, तो ये क्या है आपका भौतिक परिवर्तन है। अगला देखेंगे, शीशे का पिघलना, सेम कागज का फटना, पानी, नमक या चीनी का घुलना, ये सभी भौतिक परिवर्तन के परिचायक माने जाते हैं। ये एक छोटा सा आपका टॉपिक है कि आप विश्व में या धरती पर आप जितने भी पदार्थ देख रहे हैं उनका परिवर्तन निश्चित रूप से होता है, चाहे वो भौतिक परिवर्तन हो या आपका रासायनिक परिवर्तन हो। दूसरा है आपका रासायनिक परिवर्तन, जिसे हम chemical चेंज कहते हैं। पदार्थ में होने वाला वह परिवर्तन जिसमें नया पदार्थ प्राप्त हो या जो पदार्थ हो नए पदार्थ से थोड़ा क्या हो, भिन्न हो, तो उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम रासायनिक परिवर्तन कहते हैं। तो याद रखिएगा, ये मूल पदार्थ के रासायनिक और भौतिक गुणों में पूरी तरीके से भिन्न होता है। पटाखों का फटना, अस्तित्व ही नहीं बदलता। जैसे ये कोई फटाखा, जैसे लक्ष्मी बम हम लेते हैं, ठीक है, ये लक्ष्मी बम ऐसे ले सकते हैं हम लोग, लक्ष्मी बम।
ठीक है, ये ऐसे नोकली का, जब हम लक्ष्मी बम पे क्या लगाते हैं, आग लगाते हैं, जैसे ये इस तरह का कोई आग लगा, ठीक है, ये माचिस की कढ़ाई है हमारी, जिसमें आप ये हमारी माचिस की कढ़ाई है, तो हमने क्या किया, जब इस पे आग लगाया तो ये क्या होता है, पूरी तरीके से चेंज हो जाता है, राख में बदल जाता है। तो आखिर चेंज हुआ ना, नया पदार्थ बना ना, तो ये होता है, इसका अस्तित्व मिट जाता है, तो ये अलग पदार्थ बन जाता है। दही का जमना, पहले ये क्या था, दूध था, दूध से क्या बन गया, ये दही। दूध जब था तो ये खट्टा नहीं था, लेकिन जब ये दही में बदला तो ये क्या हो गया, पूरी तरीके से चेंज हो गया, दूध पूरा फट गया, अस्तित्व अलग हो गया इसका, तो चेंज हुआ ना आखिर। दूसरा, अगरबत्ती का जलना, अगरबत्ती फूलों से बनाया जाता है, फिर जब इसको जलाया गया तो ये क्या हो गया, राख में परिवर्तित हो गया। जीवों का बड़ा होना, भोजन का पकना, पहले चावल क्या था, एक अनाज था, कच्चा था, लेकिन जब हम उसे पकाए तो वो क्या हो गया, भोजन में परिवर्तित हो गया, तो एक नया पदार्थ प्राप्त हुआ ना। दूसरा, पचना और सड़ना, हम भोजन को जब ग्रहण करते हैं, जब वो भोजन पच जाता है तो क्या हम दोबारा उसे ग्रहण कर सकते हैं? नहीं, कभी ग्रहण नहीं कर सकते। तो ये क्या है आपका भोजन का पचना और सड़ना, ये आपका रासायनिक प्रक्रिया है। दूसरा, मैग्नीशियम के फीते का जलना, कोयले, लकड़ी आदि का जलना तथा कागज का जलना, ये सभी रासायनिक परिवर्तन के परिचायक माने जाते हैं। तो बेसिकली आज हमने देखा कि क्षार क्या होता है, तो आपने क्षार को बड़े ही अच्छे ढंग से समझा। साथ ही हमने देखा कि विश्व में या धरती पर जितनी भी चीजें हो रही हैं उन सभी में निश्चित रूप से परिवर्तन होता है, चाहे वो हम मानव ही क्यों ना हो, चाहे वो रासायनिक परिवर्तन हो, चाहे वो आपका भौतिक परिवर्तन हो, पर परिवर्तन निश्चित है। कल हम एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। आज के लिए इतना ही। टॉपिक लिखते रहें, नोट्स बनाते रहें। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए कंपटीशन Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।